नमस्कार, स्वागत है दोस्तों, आज की बड़ी खबरें लेकर आए हैं, जहां पर जानेंगे कंगना रनौत के खिलाफ मानहानि सहित एफआईआर दर्ज हुई है, क्या कुछ अपडेट है झारखंड विधानसभा चुनाव। जी हां दोस्तों, आ रही है ताजा अपडेट, बीजेपी और सहयोगियों के दफ्तर हटाए जाएंगे झारखंड में। इसी के साथ हिंडनबर्ग रिपोर्ट पर कांग्रेस पार्टी हमलावर है सरकार पर, आगे की रणनीति हो गई तय। वहीं दोस्तों नए कानूनों के खिलाफ यहाँ पे किसानों का जबरदस्त प्रदर्शन जारी है। इसी प्रकार की बड़ी खबरें। वहीं दोस्तों आप भी मानते हैं हिंडनबर्ग रिपोर्ट पे कांग्रेस यहाँ पे जेपीसी की मांग सही है तो लाइक कीजिएगा वीडियो को, कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। जय हिंद, जय भारत। सबसे पहले बड़ी खबर दोस्तों, कंगना रनौत के खिलाफ मानहानि सहित दर्ज कराई गई एफआईआर, दो से तीन साल की सजा और संसद सदस्यता पर खतरा। यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट के वकील नरेंद्र मिश्रा ने यहाँ पे बड़ी बात बताई है कि कंगना रनौत जो कि बीजेपी की मंडी सांसद हैं, वहां से दोस्तों अब बीजेपी की मुश्किलें बढ़ने वाली हैं। कंगना रनौत ने कांग्रेस नेता राहुल गांधी के खिलाफ भद्दी और अपमानजनक टिप्पणियां की थीं, जिससे उनकी छवि को नुकसान पहुंचा। एडवोकेट नरेंद्र मिश्रा ने बताया कि उन्होंने कंगना रनौत के खिलाफ पुलिस में अलग अलग धाराओं में शिकायत दर्ज करवाई है। इन धाराओं के तहत कंगना को कम से कम दो से तीन साल की सजा हो सकती है। इसके अलावा अगर कंगना दोषी ठहराई जाती हैं तो उनकी संसद की सदस्यता भी खतरे में पड़ सकती है। यहाँ पे दोस्तों मानहानि का आधार बनाया गया है। अभी तक राहुल गांधी के खिलाफ यहाँ पे इस प्रकार के मामले कई दर्ज कराए गए, यहाँ तक कि उनकी सांसदी भी गई थी, लेकिन अब इस बार नंबर लगा है बीजेपी सांसदों का। इनके बड़बोलेपन की वजह से यह लगातार फंसते जा रहे हैं, खास तौर से कंगना रनौत। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी राहुल गांधी के समर्थन में हैं तो एक लाइक वीडियो को जरूर ही कर दीजिएगा। इसी के साथ दोस्तों अगली बिग ब्रेकिंग अपडेट जो सामने निकल के आ रही है उसमें आपको बताते चलें, झारखंड विधानसभा चुनाव को लेकर कांग्रेस अगस्त के अंतिम और सितंबर के पहले सप्ताह में करेगी रैली, पहुंचेंगे राहुल गांधी। दोस्तों कांग्रेस अगस्त में यहाँ पे और सितंबर में बड़ी रैलियां करने वाली है झारखंड में। कांग्रेस केंद्रीय नेतृत्व ने देश के चार राज्यों में होने वाले विधानसभा चुनाव के मद्देनजर रैली करने का बड़ा फैसला किया है। इसकी शुरुआत महाराष्ट्र से होगी, इसके बाद झारखंड में बड़ी रैली करने की योजना बनाई गई है। कांग्रेस के प्रदेश नेतृत्व की ओर से राष्ट्रीय अध्यक्ष खड़गे और राष्ट्रीय नेता राहुल गांधी से आग्रह किया गया है कि जल्द ही झारखंड से अभियान की शुरुआत करें। यहाँ पे दोस्तों आमंत्रित किया गया है। आपको बताते चलें, राहुल गांधी सहित आला नेताओं ने देश भर के राज्य के प्रदेश प्रभारियों और प्रदेश अध्यक्षों के साथ बैठक भी की थी। आपको बताते चलें, इस बैठक में कांग्रेस ने भावी कार्यक्रम की रूपरेखा बनाई है। वहीं दोस्तों इसी के साथ एक और बिग ब्रेकिंग अपडेट की ओर चलते हैं।
दूसरी तरफ़ इंडिया गठबंधन ने दोस्तों झारखंड में बीजेपी को झटका देने का एक धांसू प्लान बनाया है। बीजेपी और आजसू दफ्तर की ज़मीन का आवंटन होगा रद्द, आवास बोर्ड ने कर दी है सिफारिश। झारखंड में भारतीय जनता पार्टी और उसके सहयोगी दल आजसू के मुख्य कार्यालय जिस प्लॉट पर स्थित हैं, राज्य आवास बोर्ड के निदेशक मंडल ने उनके आवंटन को रद्द करने की सिफारिश की है। कुल 50 भूखंड के आवंटन को रद्द किया जाएगा। यह फैसला झारखंड राज्य आवास बोर्ड के निदेशक मंडल ने बोर्ड मीटिंग में लिया है। आवास बोर्ड के अध्यक्ष ने दोस्तों जानकारी साझा करते हुए बताया है कि बीजेपी प्रदेश का दफ्तर जिस प्लॉट पे है उसका आवंटन रवि शेखर प्रसाद नाम पर है, लेकिन उसे घर का यहाँ पे इस्तेमाल नहीं किया जा रहा, उसे पार्टी तौर पे इस्तेमाल किया जा रहा है। ठीक उसी तरह बीजेपी के सहयोगी दल का भी यही दोस्तों मामला बन रहा है। देख सकते हैं यहाँ से बीजेपी कार्यालय हटाए जाएँगे, ये बड़ी खबर निकल के आई है। हिंडनबर्ग रिपोर्ट पर दोस्तों लगातार मामला गर्माता जा रहा है। जी हाँ, इस रिपोर्ट को लेकर पूर्व विदेश और वित्त मंत्री यशवंत सिन्हा ने कहा कि जेपीसी की मांग जो आज ठुकरा रहे हैं वे स्पष्ट तौर पे कह रहे हैं कि गड़े मुर्दे मत उखाड़ो। जी हाँ दोस्तों, कांग्रेस पार्टी इस मामले में हमलावर है। जेपीसी मांग को लेकर अब यहाँ पे देशव्यापी प्रदर्शन की तैयारी है, आंदोलन होगा। दोस्तों देश भर में यहाँ पे ईडी के क्षेत्रीय कार्यालयों का घेराव किया जाएगा। जेपीसी पर ज़ोर देते हुए यशवंत सिन्हा ने यह भी कहा कि अगर सही जाँच नहीं होगी तब आप उसी में उलझकर रह जाएँगे, सही नतीजा नहीं आएगा। यहाँ पे लगातार सेबी चीफ को बजाने के लिए यहाँ पे गड़बड़ियाँ की जा रही हैं। बीजेपी की मिली भगत दोस्तों बताई है यशवंत सिन्हा ने। पूर्व केंद्रीय मंत्री यहाँ पे लगातार हमलावर दिख रहे हैं। उत्तर प्रदेश में 10 सीटों पर होने वाले उपचुनाव के लिए एनडीए में सीटों के बंटवारे पर सस्पेंस अब खत्म होता नजर आ रहा है। राज्य में 10 सीटों पर उपचुनाव होने वाला है। हालाँकि अभी तक चुनाव का ऐलान तो नहीं हुआ, लेकिन एनडीए के दलों के बीच सीट बंटवारे को लेकर घमासान कई दिनों से जारी था। अब दोस्तों इसका संकेत निषाद पार्टी प्रमुख और योगी सरकार के मंत्री संजय निषाद के बयान के आधार पर मिलने लगा है। उन्होंने जानकारी देते हुए यहाँ पे बताया है कि आरएलडी को एक, बीजेपी सात और निषाद पार्टी को दो सीटें मिलने की पूरी संभावना है। दोस्तों आपको बताते चले यहाँ पे बीजेपी के अन्य सहयोगी जिनका हाथ खाली रह गया है अपना दल और यहाँ पे ओपी राजभर की पार्टी, इन्हें एक भी सीटें नहीं मिली हैं उपचुनाव में। दोस्तों सीट शेयरिंग हो चुका है लगभग तय और आधिकारिक ऐलान भी जल्द हो जाएगा। महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव के मद्देनजर दोस्तों तैयारियाँ जोरों पर हैं। कई नेता महाराष्ट्र के दौरे पर हैं। सत्ता और विपक्ष एक दूसरे पर वार पलटवार कर रहे हैं। इस बीच शिवसेना ठाकरे गुट के नेता संजय राउत ने महाराष्ट्र के सीएम एकनाथ शिंदे, देवेंद्र फडणवीस और पीएम मोदी पर जमकर हमला बोला। संजय राउत ने कहा कि मुख्यमंत्री यहाँ पर जब सत्ता जाएगी तो इन्हें यहाँ पर एहसास होगा। आपको बताते चलें लगातार यहाँ पे बयानबाजी देखने को मिल रही है। संजय राउत ने कहा कि लोकसभा चुनाव में महाविकास आघाड़ी को अच्छी सफलता मिलेगी।
संजय राउत ने दोस्तों इसके साथ यहाँ पे बड़ी जानकारी साझा करते हुए बताया कि महाविकास अघाड़ी में सीट शेयरिंग का फॉर्मूला लगभग तय है और जल्द ही इसका भी ऐलान किया जाएगा। आपको बताते चले, माना जा रहा है कि पूर्व सीएम उद्धव ठाकरे ही यहाँ पे मुख्यमंत्री का चेहरा होंगे, यानी दोस्तों महाविकास अघाड़ी उनके चेहरे पर ही चुनाव लड़ेगा। उद्धव ठाकरे ही मुख्यमंत्री पद के उम्मीदवार होंगे महाविकास अघाड़ी की ओर से। दोस्तों कांग्रेस पार्टी ने तीन राज्यों में महिला कांग्रेस, नौ में एनएसयूआई अध्यक्ष बदले हैं। कांग्रेस पार्टी दोस्तों आए दिन बड़े परिवर्तन कर रही है, संगठन को मजबूत किया जा रहा है और इसी क्रम में कांग्रेस पार्टी ने अरुणाचल, कर्नाटक तथा चंडीगढ़ में महिला कांग्रेस के अध्यक्ष तथा बिहार, उड़ीसा, दिल्ली सहित नौ राज्यों में छात्र संगठन यानी एनएसयूआई के अध्यक्ष बदले हैं। कांग्रेस महासचिव केसी वेणुगोपाल ने देर रात यह जानकारी देते हुए बताया कि पार्टी अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने इन नियुक्तियों को मंजूरी दे दी है। आपको बताते चलें दोस्तों, यहाँ पे अहम परिवर्तन किए जा रहे हैं। चार राज्यों में विधानसभा चुनाव भी होने वाले हैं, इसको लेकर भी यहाँ पे मंथन किया गया। और दोस्तों आपको बताते चलें, जो ताज़ा ब्रेकिंग न्यूज़ निकल के आ रही है उसके अनुसार सोनिया गांधी भी यहाँ पे चार राज्यों में एक से दो रैलियों को संबोधित कर सकती हैं, यानी स्पष्ट है कांग्रेस एड़ी चोटी का दम लगाने वाली है। वहीं दूसरी तरफ दोस्तों कांग्रेस के सहयोगी दल भी पूरा समर्थन देने को तैयार हैं। हरियाणा में कांग्रेस अकेले, महाराष्ट्र में महाविकास अघाड़ी के तहत, जम्मू कश्मीर में इंडिया गठबंधन और झारखंड में भी इंडिया गठबंधन के तहत चुनावी मैदान में उतरेगी कांग्रेस। ये थी दोस्तों आज की सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ भी। आप सभी का धन्यवाद।